Good morning friends, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज है 22 सितंबर और 22 सितंबर के सभी best top current affairs question with point to point section हम कंप्लीट करेंगे। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आए हैं तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। जब आप बेल आइकन प्रेस करें तो ऑल के बटन पर क्लिक ज़रूर कीजिएगा, जिससे हमारी कोई भी वीडियो अगर अपलोड होती है तो आपके पास तुरंत उसका मैसेज पहुंच जाए। आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं और हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको यहाँ भी प्राप्त हो सकते हैं। पीडीएफ के लिए आप हमारा ऑफिशियल टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। इस पी इस लेक्चर्स की पीडीएफ और इससे पहले की किसी भी पीडीएफ के लिए वो सभी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर प्राप्त हो जाएंगी। ओके फ्रेंड्स, और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। पहला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो बहुत अच्छे से इसे हम करते हैं और समझते हैं। ओके, हाल ही में भारत के द्वारा निम्न में से किस उत्पाद के लिए जीआई टैग यूरोपीय यूनियन में फाइल किया है? देखिए, यूरोपीय यूनियन में जीआई टैग फाइल करने का मतलब क्या होता है? जो यूरोपीय यूनियन आपको पता है ये यूरोपीय कंट्रीज का एक समूह है। यहाँ पर जो बासमती चावल है किसके लिए फाइल किया गया है? बासमती राइस के लिए। यहाँ पर यूरोपीय यूनियन में जो भारतीय हैं उनकी संख्या ज़्यादा है। ओके, और जो बासमती चावल है उसकी क्वालिटी, उसकी जो हेल्थ है, मतलब हेल्थ से रिलेटेड भी इसमें गुण पाए जाते हैं। जो डायबिटिक लोग होते हैं वो बासमती चावल को खा सकते हैं, जिससे डायबिटीज़ नहीं बढ़ती है। ठीक है, और इसकी जो खुशबू है, इसकी जो क्वालिटी है, इसकी वजह से बासमती चावल बहुत ज़्यादा फेमस है। और इस इतनी सभी इसके गुणों की वजह से इसकी डिमांड भी है। कहाँ? यूरोपीय यूनियन में। और भारतीय तो बढ़ गए हैं तो उससे भी ज़्यादा डिमांड हो गई है। तो क्या हुआ, इसकी वजह से हम चाहते हैं कि इसका जीआई टैग हम प्राप्त कर लें। कहाँ पर फाइल की हमने? यूरोपीय यूनियन में। देखिए क्या होगा जीआई टैग मिलने से। जीआई टैग मिलने से ये होता है कि भारत के साथ साथ पाकिस्तान भी क्या करता है, बासमती चावल का उत्पादन करता है। भारत विश्व के कुल 65 क्या परसेंट जो चावल का निर्यात होता है, बासमती चावल का निर्यात करता है, और बाकी जो बचता है उसका निर्यात पाकिस्तान करता है। तो हमने पहले ही स्मार्ट तरीका अपनाकर खुद से क्या कर लिया है, जीआई टैग के लिए फाइल कर दिया। क्या होता है जीआई टैग? ज्योग्राफिकल इंडिकेशन।
जीआई का फुल फॉर्म क्या है? ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। कोई भी वस्तु है, उत्पाद है, अगर उसे उसकी भौगोलिक पहचान मिल जाती है तो फिर कोई भी उसका उत्पादन अपने क्षेत्र में कर कर उसे उसी नाम से नहीं बेच सकता। जैसे मैं आप लोगों को बताती हूँ यहाँ पर कि आगे हम देख लेते हैं, बासमती चावल का निर्यात भारत और पाकिस्तान द्वारा किया जाता है। 2019 के आंकड़ों के अनुसार पैंसठ प्रतिशत निर्यात पर भारत और बाकी का निर्यात पर किसका कब्जा रहा है? पाकिस्तान का। तो आपको समझ में आ रहा है कि दो प्रमुख देश हैं जो बासमती चावल का उत्पादन करते और इससे बेचते होता हालाँकि दक्षिण पूर्व एशिया के देशों में भी है, लेकिन जो क्वालिटी भारत के चावल की है, पाकिस्तान में जो चावल होता है उसकी है, वो दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के चावल की नहीं होती है। ओके, विश्व का सत्तर प्रतिशत बासमती चावल का उत्पादन भारत में होता है। बहुत अच्छे से याद रखना, क्वेश्चन बन सकता है कि बासमती चावल का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है, तो भारत में होता है। बासमती राइस का 2015-16 के आंकड़ों के अनुसार भारत की कमाई कितनी रही? 3.4 बिलियन अमेरिकी डॉलर। ये 2015-16 के आंकड़े। और चार वर्षों के अगर हम 2020 की बात करें तो मोस्ट प्रोबेबली ये पहुंच चुका होगा 4 बिलियन अमेरिकी डॉलर। मतलब बहुत बड़ा इनकम का सोर्स है, बहुत बड़ा भारत का निर्यात का क्षेत्र है कौन सा? बासमती राइस। तो देखिए क्या होता है, भारत ने जीआई टैग ले लिया है तो अब पाकिस्तान क्या नहीं कर पाएगा। अगर भारत को जीआई टैग मिल जाता है, अभी फाइल किया है, फिर पाकिस्तान अपने यहाँ के चावल को बासमती राइस बोलकर यूरोपीय यूनियन में नहीं बेच पाएगा। और आपको ये भी जान, जानकारी होना चाहिए कि जो चावल का निर्यात करता है पाकिस्तान, वो पाकिस्तान के विदेशी आय का एक बहुत बड़ा स्रोत है, जिससे उसे बहुत बड़ी आय होती है। ठीक है, तो अब देखना रहेगा ये, क्योंकि पाकिस्तान के तो सभी न्यूज़पेपरों में ये चीज़ छा चुकी है कि अगर भारत ने जीआई टैग फाइल कर दिया और बासमती चावल का जीआई टैग ले लिया तो फिर पाकिस्तान के जो व्यापारी हैं वो अपने देश के चावल को बाहर क्या नहीं कर पाएंगे, बासमती राइस के नाम से नहीं बेच पाएंगे। तो ये किस तरीके से होता है, देखिए भाई, जो डब्ल्यू टी है आपका, W T A world trade organisation, इसका एक समझौता है ट्रिप्स। ये जो मैं आप लोगों को यहाँ पर क्लियर कर रही हूँ, ये वाला टॉपिक आपके किसी भी एग्जाम को आप देंगे वहाँ डिटेल में भी आ सकता है। अगर सेकंड स्टेज में मेंस होता है, जैसे एम पी पी एस सी में मेंस होता है, तो वहाँ पर भी इसको मेंशन किया गया है। ओके, तो ये भी आप याद रखिएगा। ट्रिप्स जो समझौता है उसके अनुसार ट्रिप्स क्या करता है, इसको रेगुलेट करता है, ठीक है, जीआई टैग को। ठीक है, तो ये डब्ल्यू टी ओ के द्वारा है, इस पर भारत ने भी साइन किया है, पाकिस्तान ने भी साइन किया है। तो क्या है, भारत और पाकिस्तान के बीच में ये लड़ाई होती रहती है, मतलब जीआई टैग अभी किसी एक को नहीं मिला है, भारत और पाकिस्तान दोनों ही उत्पादन करते हैं। लेकिन अगर भारत का जो फाइल किया यूरोपीय यूनियन में ये जीआई टैग प्राप्त हो जाता है तो भारत का विश्व में बासमती चावल के निर्यात पर, उत्पादन पर एकाधिकार हो जाएगा। और अगर कोई देश उसका उत्पादन करता है तो बासमती चावल के नाम से उस चावल को बेच नहीं पाएगा। ओके, देख लेते हैं हम भारत में कहाँ कहाँ होता है और भारत के राज्यों से भी आपको एक चीज़ क्लियर करती हूँ। भारत में पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, ये राज्य सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इन सभी राज्य को बासमती चावल के उत्पादन का जीआई टैग मिला हुआ है। ओके, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पूरा उत्तर प्रदेश नहीं, सिर्फ पश्चिमी उत्तर प्रदेश जो गंगा वैली का एरिया है वहां पर इसके उत्पादन की अनुमति मिली है। उत्तराखंड, दिल्ली को उत्पादन के लिए जीआई टैग मिला हुआ है। और हमारे ये सात राज्य, आठ राज्य ही क्या कर सकते हैं, बासमती चावल का उत्पादन कर सकते हैं। जैसे आप लोगों ने भी करंट में सुना होगा, मध्य प्रदेश के किसान भी क्या कर रहे हैं, बासमती चावल का उत्पादन कर रहे हैं। लेकिन जो भारतीय संस्था है एपेडो, उसने क्या करा है, भारतीय मध्य प्रदेश को जीआई टैग बासमती के लिए देने से इनकार कर दिया है। क्या होगा अगर हम मध्य प्रदेश को भी जीआई टैग दे देंगे बासमती चावल के उत्पादन के लिए? अच्छी बात होगी, मध्य प्रदेश के किसानों की इनकम बढ़ेगी, है ना। ये हमारा एक दृष्टिकोण हो सकता है। लेकिन दूसरा एस्पेक्ट अगर आप देखें, दूसरा दृष्टिकोण देखें, तो अगर हम हमारे राज्यों में बासमती चावल का प्रसार जीआई टैग देते जाएंगे तो फिर क्या होगा, कल से पाकिस्तान भी इस चीज़ के लिए खड़ा हो जाएगा कि जब ये राज्य उत्पादन कर सकते हैं और इन्हें जीआई टैग दिया जा सकता है तो जो पाकिस्तान में उत्पादित चावल है वो भी, उसे भी जीआई टैग दिया जाना चाहिए। क्योंकि भाई देखिए, जब भौगोलिक क्षेत्र की पहचान होता है जीआई टैग, तो आप उसके भौगोलिक क्षेत्र को अपनी मर्जी से बढ़ा थोड़ी ना सकते हैं। क्या है, जो मध्य प्रदेश है इसमें परंपरागत रूप से बासमती चावल का उत्पादन होता नहीं है, अब यहाँ के किसान करने लगे हैं, लेकिन उन्हें बासमती के नाम से नहीं बेचा जा सकेगा, आपको उनका कोई और नाम ही रखना पड़ता है। ओके, तो ये मध्य प्रदेश वाला केस भी याद रखेंगे और ये आठ राज्य आप बहुत अच्छे से याद रखेंगे जहां जीआई टैग की अनुमति है। ठीक है, मध्य प्रदेश भी जीआई टैग की लड़ाई हार लड़ रहा है, लेकिन यह दर्जा अभी तक उसे नहीं मिला है। अब हम देख लेते हैं, देखिए ये है ट्रिप्स एग्रीमेंट जो आपको ग्रीन में दिखाई दे रहे हैं। ये सभी देशों ने क्या किया है, ट्रिप्स जो डब्ल्यूटीओ का ट्रिप्स समझौता है उस पर हस्ताक्षर किया है। देख लीजिए, हम देख लेते हैं इसके बारे में। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जीआई टैग वस्तुओं का नियमन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा किया जाता है। डब्ल्यूटीओ के समझौते trade related aspect of intellectual property right, इसको क्या कहते हैं, ट्रिप्स। ठीक है, इस ट्रिप्स पर जो जो मतलब जीआई टैग होता है किसी वस्तु का, उस पर कोई दूसरा देश अधिकार नहीं कर सकता। इसका एक केस का हम उदाहरण देख लेते हैं। उन्नीस में अमेरिका की कंपनी द्वारा वहाँ के चावल को बासमती चावल के नाम से क्या करना शुरू कर दिया था, बेचना प्रारंभ कर दिया था, ठीक है। अमेरिका का जो उत्पादक था, फिर भारत ने इसमें केस किया और वो जो केस था वो किसने जीता, भारत ने जीता। तो मतलब हमारी जो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है वो पहले से बन चुकी है कि बासमती चावल कहाँ पर मिलता है, सिर्फ और सिर्फ भारत में उत्पादित होता है और ये भारत की भौगोलिक पहचान है। तो पाकिस्तान को इसके लिए जीआई टैग प्राप्त नहीं हो सकेगा, वरना क्या होगा, ये जो डिसीजन आया ये भी गलत माना जाएगा। ओके, तो अब देखते हैं आगे की लड़ाई क्या होती है। हालांकि चांसेस हैं कि यूरोपीय यूनियन भारत को ये अनुमति दे देगा जीआई टैग के लिए। ओके, बाकी अभी जो स्पेसिफिक देश देखा जाए डब्ल्यूटीओ की तरफ से, तो वो भारत और पाकिस्तान दोनों के एरिया में ही क्या होता है, इसका उत्पादन होता है। और ये हैं सभी ग्रीन में जो आप कंट्रीज देख रहे हैं, इन सभी ने किस पर हस्ताक्षर किए हैं, ट्रिप्स समझौते पर हस्ताक्षर किए हुए हैं। ओके, चलिए तो बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। आई होप आपको समझ आ गया होगा पूरा टॉपिक। हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार ने सिनेमा हॉल खोलने के लिए सब्सिडी देने की घोषणा की है? तो राइट आंसर होगा असम सरकार। देखिए यहाँ पर आपको समझना होगा कि जो असम सरकार है उनके द्वारा जो चार महीने से सिनेमा हॉल बंद पड़े थे उन्हें अब आर्थिक मदद की ज़रूरत है तो उन्हें आर्थिक मदद दी गई है। जो उन्हें कोई रेनोवेशन का काम कराना है तो उसके लिए मदद दी गई है सिनेमा हॉलों में। और अगर कोई नया सिनेमा हॉल ओपन करना चाहता है तो उसके लिए भी सरकार की तरफ से मदद की जा रही है। ओके, तो सरकार क्या करना चाहती है, असम में जो सिनेमा हॉल है उस क्षेत्र को डेवलप करना चाहती है और इंटरनेशनल स्तर का बनाना चाहती है। ओके, इसके लिए क्या किया गया, विभिन्न स्तरों पर, मतलब किसी को नया सिनेमा हॉल बनाना है, किसी को उसी को रेनोवेट कराना है, किसी की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है जो सिनेमा हॉल के मालिक थे, तो उन्हें असम सरकार द्वारा विभिन्न स्तरों पर क्या दी गई है, सब्सिडी दी गई है। ओके, तो याद रखिएगा असम। अब हम बात कर लेते हैं असम की। अगर आप भारत के मैप में देखेंगे तो यहाँ देखिए पूर्व में आपको दिखाई दे रहा है रेड कलर में असम। ये देखिए असम ऐसा राज्य है जो पूर्वोत्तर के सभी राज्यों से कनेक्ट होता है। यहाँ अरुणाचल प्रदेश से, यहाँ आपका नागालैंड से, यहाँ मणिपुर से, मिजोरम से, त्रिपुरा से और मेघालय से, ठीक है, सिर्फ सिक्किम को छोड़कर, क्योंकि सिक्किम आ जाता, भूटान आ जाता है किस किस के बीच में, असम और सिक्किम के बीच में। तो यहाँ से ये सिक्किम से कनेक्ट नहीं हो पाता, अदरवाइज सभी स्टेट से कनेक्ट हो पाता है। असम की कैपिटल क्या है, तो असम की कैपिटल क्या है, यह कैपिटल है दिसपुर। क्या है कैपिटल, दिसपुर इसकी कैपिटल है। और सीएम कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। कौन है? सॉरी, गुवाहाटी। वो कौन है इसके सीएम? सर्बानंद सोनोवाल है। गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी है। गुवाहाटी खेलो इंडिया तीसरे यूथ गेम्स का आयोजन किया गया था, ठीक है, इसी साल किया गया था तीसरे खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन। कहाँ पर? असम के गुवाहाटी में किया गया था, ठीक है। यहाँ पर याद रखिएगा आप, <coughs> सॉरी, पैंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड गुवाहाटी में संपन्न हुए थे। कब, कहाँ हुए थे? गुवाहाटी में, असम के गुवाहाटी में हुए थे पैंसठवें Filmfare award. Kaziranga national park आपको यहाँ मिलेगा। क्यों फेमस है? एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है काजीरंगा नेशनल पार्क। ओके, तो ये भी आप याद रखेंगे। और यहाँ पर क्या मिला है? गोल्डन बाघ भी मिला है, ठीक है। तो ये गोल्डन बाघ के लिए भी प्रसिद्ध है। भारत का एकमात्र नेशनल पार्क है जहाँ गोल्डन बाघ मिला। कहाँ? काजीरंगा नेशनल पार्क में। Manas national park Assam, Nameri national park Assam और ओरंग नेशनल पार्क असम। अरुंधति योजना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, असम सरकार द्वारा बनाई गई थी। जो गरीब परिवार की लड़कियां हैं उनके विवाह पर असम सरकार एक तोला सोना उन्हें देती है, ठीक है, शादी करने पर गरीब परिवारों की लड़की को। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा रक्षा क्षेत्र में एफडीआई की सीमा को 49% से बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया गया है? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा चौहत्तर प्रतिशत। कितना कर दिया है? चौहत्तर प्रतिशत। एफडीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो हम एफडीआई को समझते हैं। एफडीआई और एफआईआई दो तरीके के मेन इन्वेस्टमेंट होते हैं। वैसे तो बहुत तरीके के होते हैं, लेकिन हम यहाँ दो तरीके के पढ़ेंगे। तो मैं उनका आपको अलग-अलग चीज़ें बता देती हूँ कि उनमें क्या डिफरेंस है और क्या-क्या उनके फायदे होते हैं। तो एफडीआई का फुल फॉर्म होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ठीक है, और इसका क्या होता है? फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट। जो फॉरेन कंपनीज होती हैं वो क्या करती हैं, यहाँ आकर हमारे देश में आकर क्या करती हैं, अपना सेटअप स्टैब्लिश करती हैं, ठीक है, मतलब खुद की फैक्ट्रियां बनाएंगी, खुद का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगी, जो जो उस फैक्ट्री में उस कंपनी में उन्हें ज़रूरी है, ठीक है। तो इस किसके तहत होता है? ये होता है आपके एफडीआई के तहत। अब चौहत्तर प्रतिशत है तो कोई भी कंपनी रक्षा क्षेत्र में आके कंपनी बना सकती है हमारे देश में और यहाँ पर वो उसका पूरा सेटअप तैयार कर सकती है, ठीक है। और जो एफ आई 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 है, ठीक है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट, इसमें क्या होता है, कोई भी कंपनी हमारे देश में नहीं आएगी, वो हमारी किसी भी रक्षा क्षेत्र की कंपनी है, ठीक है, उसमें इन्वेस्टमेंट करेगी, मतलब उसके शेयर खरीद लेती है, उसकी इक्विटी खरीद लेती है, ठीक है, किसके थ्रू? स्टॉक मार्केट के थ्रू, ठीक है।
और जो एफडीआई होता है ये लॉन्ग टर्म होता है। भाई कोई भी देश की कंपनी आई है, अब ऐसा तो होगा नहीं कि उसने पंद्रह दिन हुए कंपनी स्टेब्लिश करी या एक साल हुआ, दो साल हुआ, उसके बाद वो चली जाएगी। अगर वो कंपनी एफडीआई इन्वेस्टमेंट आ रहा है तो वो लॉन्ग टर्म के लिए ही आता है, जबकि एफआईआई इन्वेस्टमेंट क्या होता है, शॉर्ट टर्म के लिए होता है और लॉन्ग टर्म के लिए भी, दोनों हो सकता है। ये किस पे डिपेंड करता है, इन्वेस्टर पर डिपेंड करता है। अगर उसने टेलीकॉम सेक्टर में इन्वेस्ट किया है तो उसे पता है टेलीकॉम सेक्टर खत्म नहीं होगा तो वो इसमें लंबे समय तक के लिए पैसा लगा सकता है। ओके, लेकिन अगर वो कुछ ऐसे क्षेत्र में पैसा लगा रहा है जहां उसको ये चाहिए कि उसे कुछ ही शेयर खरीदने, उसके बाद उसे अपना पैसा निकालना है, तो ये इसमें कंडीशन होती है, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों हो सकता है, ठीक है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट। जबकि एफडीआई क्या होता है, लॉन्ग टर्म ही होता है। इकोनॉमिक इंक्रीज होती है, हमेशा याद रखिएगा। देखिए अगर आपकी बात करें कि आपका भाई एक घर है और आपने क्या करा, एक कंपनी स्टैब्लिश कर ली, ये इस कंपनी में आपने क्या करा, खुद उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, खुद वहां पर जो जो चीज़ों की आवश्यकता थी वो आपने क्या करते गए, बिल्डअप करते गए, तो आपकी एक पूंजी क्या बन गई, ये कंपनी बन गई, एक पूंजी आपका ये घर बन गया। लेकिन अगर आपने आपका एक घर बनाया और सिर्फ आपने कुछ शेयर खरीदे तो क्या वो आपकी पूंजी बन पाया? नहीं, वो आपकी कैपिटल मतलब आपकी पूंजी नहीं बन पाएगा। लेकिन जब आप एफडीआई के रूप में आते हैं और किसी देश में कंपनी स्टेब्लिश करते हैं तो उस देश की अर्थव्यवस्था भी इंक्रीज होती है, क्योंकि भाई कोई भी विदेशी कंपनी है तो वो वहां से अपने देश से मजदूर लेकर तो आएगी नहीं, है ना। कुछ बड़ा सामान जरूर वो अपने देश से आयात कर सकती है या किसी और कंट्री से मंगा सकती है जहां उसको सस्ता पड़ता हो, लेकिन जो बनाएंगे, जो उस कंपनी को होल्ड करेंगे, ठीक है, जो उस कंपनी को संभालेंगे, वो सब कहाँ के होंगे, हमारे देश के ही होंगे। अगर हमारे देश में आता है तो इससे क्या होगी, हमारी अर्थव्यवस्था में वृद्धि होगी। ओके, और यहाँ पर एफआईआई वाला जो इन्वेस्टमेंट होता है इससे अर्थव्यवस्था पर कोई बड़ा प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है, इकोनॉमी में कोई चेंज नहीं आता है, इकोनॉमी में कोई बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर निर्माण कार्य इसमें नहीं होता है। तो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, ठीक है, मैंने आपको बताया जनरेट होती है एम्प्लॉयमेंट कि भाई आएंगे तो यहाँ पर बिल्डिंग बन रही है, अब उन्होंने मान लीजिए उन्होंने ट्रैक्टर की कंपनी स्टेब्लिश की या उन्होंने फर्टिलाइजर की कंपनी बनाई, तो भाई जो उत्पाद होते हैं वो किससे खरीदेंगे, हमारे देश के ही छोटे-छोटे व्यापारियों से खरीदे जाएंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगी, हमारे देश में ही एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी। इस पर एम्प्लॉयमेंट का कोई प्रभाव नहीं होता है क्योंकि ये एक व्यक्ति विशेष या कंपनी विशेष के द्वारा किया जाता है, इसे किसी की आवश्यकता नहीं होती, ठीक है। ये बस इन्वेस्टमेंट होता है डायरेक्टली। जीडीपी इंक्रीज होती है भाई, जब जीडीपी हमने बोला ना कि हमारे देश में क्या होगा, निर्माण कार्य होगा, हमारे देश में खरीदी बिक्री होगी, लोगों की आय बढ़ेगी, तो ऑब्वियसली हमारे देश की जीडीपी भी क्या होगी, वृद्धि होगी। इससे जीडीपी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है।
इन्वेस्टमेंट इन इंडिया कंपनीज और सब्सिडीज क्या होगा, जो भारत की कंपनी है उनमें इन्वेस्टमेंट से क्या होगा, हमारी कंपनियों की जो होती हैं, हमारी जो कंपनियां होती हैं उनकी वैल्यू बढ़ेगी। क्योंकि भाई आप क्या कर सकते हैं, अगर आप चौहत्तर प्रतिशत तक हिस्सेदारी खरीदते हैं तो ये क्या हो जाएगा, विदेशी कंपनी ऑन करेगी, लेकिन जो बाकी का पार्ट होगा वो हमारे देश की कंपनी के पास होगा, ठीक है। और यहाँ पर है investment in secondary market depend upon market condition. तो यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट होता है वो किस पे डिपेंड करता है, सेकंड कंडीशन, जो सेकंड मार्केट होता है उस पर डिपेंड करता है, डायरेक्टली इन्हें इन्वेस्टमेंट नहीं मिल पाता है। भारत सरकार बहुत सारी सब्सिडीज देती है, ज़मीन पर देती है सब्सिडीज, ठीक है, आपको जो लोन वगैरह मिलता है उस पर भी सब्सिडीज देती है, तो वो एफडीआई में आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। टैक्स में आपको सब्सिडीज दी जाती है, छूट दी जाती है, तो बहुत सारी परिस्थितियां होती हैं किसमें छूटें होती हैं एफडीआई में। मोटिव इज कंट्रोल, तो देखिए यहाँ पर जो एफडीआई होता है इसका मोटिव क्या होता है, मेन कंट्रोल करना, कि उस क्षेत्र विशेष को, कार कंपनियों, फर्टिलाइजर कंपनियों, वो जाकर क्या करती है, कंट्रोल करती है उस क्षेत्र को। जबकि यहाँ पर एफडीआई का मोटिव क्या होता है, सिर्फ प्रॉफिट कमाना। क्या होता है, सिर्फ प्रॉफिट अर्न करना। ओके, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या आपको पीडीएफ दी जाएगी, उससे आप इसे और अच्छे से दो तीन बार पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। वैसे मुझे मालूम है आप लोग समझ चुके होंगे। फुल फॉर्म हमेशा याद रखिएगा, फुल फॉर्म याद रखने से आपको और अच्छे से याद होगा। निम्न में से किस भारतीय ने 30 सेकंड में रस्सी कूद कर Guinness book of world records अपने नाम दर्ज किया है? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा जोरावर सिंह, ठीक है। यहाँ पर उनका नाम नहीं है, सॉरी ये ऑप्शन में नहीं आया। क्या नाम है इनका? जोरावर सिंह, ठीक है। जो जोरावर सिंह है इन्होंने क्या किया, तीस सेकंड में एक सौ पैंतालीस, एक सौ सैंतालीस इन्होंने रस्सी कूदी। कितने? मात्र तीस सेकंड में। और इस कारनामे की वजह से इन्होंने क्या किया है, अपना नाम Guinness book of world record में दर्ज कराया है। तो इन्हें आप याद रखेंगे। अदर ऑप्शंस देख लेते हैं। विकास खन्ना, इन्हें एशिया गेम चेंजर अवार्ड मिला कोविड नाइन्टीन के समय फीड इंडिया अभियान चलाने से। रामचंद्र मौली, इन्हें कालोजी नारायण पुरस्कार से तेलंगाना के मुख्यमंत्री द्वारा सम्मानित किया गया। एम वीरलक्ष्मी, ये देश की पहली महिला ड्राइवर हैं। देखिए अब ये पहली आ गया है तो मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, जो पहला है भारत में उससे रिलेटेड जो वीडियो है वो आपका अब मॉर्निंग में सात बजे अपलोड हो जाएगा, तो उसे आप सभी लोग देख सकते हैं। और मैं आप लोगों को सजेशन दूंगी कि आप रोज़ करंट अफेयर्स को फॉलो करें, क्योंकि रोज़ कुछ ना कुछ पहला आपको सुनने को मिलेगा, ठीक है। तो ये भी आपका क्या होगा, डेली कवर अप होता जाएगा। कला नारायण स्वामी, इन्हें ये नर्स हैं, इन्हें सिंगापुर के राष्ट्रपति सम्मान से कोविड नाइन्टीन के समय इनकी सर्विसेज के लिए सम्मानित किया गया है। ओके, सारे पॉइंट याद रखिएगा।
हाल ही में इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन के द्वारा भारत को कितने ट्रिलियन डॉलर का ऋण दिया गया है? तो राइट आंसर होगा दो ट्रिलियन। जो आईएफसी है ये वर्ल्ड बैंक का ही क्या है, एक ग्रुप है, और सॉरी एक मेंबर है ना। वर्ल्ड बैंक में चार इंपॉर्टेंट जो होती हैं क्या है, इंस्टीट्यूट है, आईडीएफसी, आईडीएफ और आईएफसी, ठीक है, और स्वयं वर्ल्ड बैंक। तो ये चारों मिलकर वर्ल्ड बैंक के काम करते हैं। क्या बोलेंगे इसे हिंदी में बोलेंगे अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, ठीक है। यह ऋण जो ऋण दिया गया दो ट्रिलियन, वो क्या होगा, भारत के हरित भवन विकसित करने के लिए, सार्वजनिक परिवहन में सुधार के लिए और ऊर्जा नवीकरण के विस्तार के लिए दिया गया है। स्थापना कब हुई थी अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय निगम की? तो ये स्थापना हुई थी 20 जुलाई 1956 को। हेडक्वार्टर आपको मिलेगा वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में, और इसके एग्जीक्यूटिव हेड और सीईओ कौन है? फिलिप ले होरे, फिलिप ले होरे, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट आप इससे याद रखेंगे। ब्रेग्जिट होने के बाद यूनाइटेड किंगडम के द्वारा निम्न में से किस देश के साथ अपना पहला आर्थिक समझौता किया? ब्रेग्जिट का मतलब क्या होता है? यूरोपीय यूनियन से अलग होने के बाद, ठीक है। कौन अलग हो गया है? ब्रिटेन यूरोपीय यूनियन से अलग हो गया है और अब वो इंडिविजुअली एक देश के रूप में क्या करेगा, अलग-अलग देशों से समझौता कर सकेगा। अदरवाइज वो जो समझौता करता था वो किसके माध्यम से होता था? यूरोपीय यूनियन के माध्यम से होता था, आर्थिक स्तर का, ठीक है। अब जो जापान, ब्रिटेन से जो भी कोई समझौता करता था उसे माना जाता था कि ये ईयू से समझौता हो रहा है, ठीक है। तो यूरोपीय यूनियन की कंट्रीज भी इसका लाभ लेते थे, लेकिन अब जी जब ये अलग हो गया यूनाइटेड किंगडम किससे, ब्रेग्जिट यूनियन, यूरोपीय यूनियन से, तो अब कितनी मेंबर बचे उसमें? यूरोपीय यूनियन में, ईयू में 27 मेंबर बचे हैं, ठीक है। और इसने पहला समझौता याद रखिएगा, पहला आ गया है, इंपॉर्टेंट हो गया, किसके साथ किया है? तो ये किया है जापान के साथ, ठीक है, आर्थिक समझौता। तो इसे आप याद रखेंगे जापान के साथ। हाल ही में जनरल मोसात्रुए का निधन हो गया, यह किस देश के राष्ट्रपति रह चुके हैं? तो राइट आंसर होगा ये माली के राष्ट्रपति रह चुके हैं और इनका हाल ही में निधन हो गया है। हम देख लेते हैं अफ्रीकी देश है माली, ये यहाँ पर इसकी लोकेशन है, कैपिटल है बामाको, बामाको और करेंसी है इको, ठीक है। अफ्रीका के आठ देश हैं जिन्होंने अपनी करेंसी क्या कर ली है, इको कर ली है। क्या कर ली है? इको। तो ये आप याद रखिएगा आठ कंट्रीज, ठीक है। अफ्रीका महाद्वीप, यहाँ पर आप ये देख रहे हैं कौन सी रेखा जा रही है, भूमध्य रेखा जा रही है, यहाँ से जाती है कर्क रेखा और यहाँ से जाती है आपकी मकर रेखा। तो अफ्रीका एकमात्र महाद्वीप है जिससे तीनों रेखाएं गुजरती हैं। ये है भूमध्य सागर जो अफ्रीका के उत्तर में है, और भूमध्य सागर क्या करता है, यूरोप और अफ्रीका को अलग करता है, ठीक है। ये यहाँ पर इंडियन ओशन है और ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका है, ठीक है। हॉर्न की तरह, सींग की तरह दिख रहा है आपको। ये तीन देश आते हैं इसमें, इरिट्रिया, जिबूती, ओके। तो ये मिलकर क्या बनाते हैं, हॉर्न ऑफ अफ्रीका बनाते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में चीन द्वारा किस क्षेत्र से नौ उपग्रहों को एक जहाज से लॉन्च किया गया है?
इमेज में दिखाई दे रहा है, जहाज के ऊपर से नौ ग्रहों को लॉन्च किया है किसने? चीन ने। तो कहाँ पर? पीले सागर में। कहाँ पर किया है? पीले सागर से किया है। तो बात कर लेते हैं हम चाइना की कैपिटल क्या है? बीजिंग है। करेंसी क्या है? रेनमिनबी है। राष्ट्रपति कौन है? शी जिनपिंग है। और 2036 तक ये क्या रहेंगे? सॉरी, इनके संविधान में संशोधन करने के बाद ये आजीवन क्या रहेंगे? चीन के प्रधान राष्ट्रपति बने रहेंगे। ओके, हैंड इन हैंड अभ्यास किसके मध्य होता है? भारत और चीन के मध्य होता है। 2020 के प्रारंभ में ही मेघालय के उमरोई में क्या हो चुका है? हैंड इन हैंड अभ्यास हो चुका है भारत और चीन के मध्य। हांग हो नदी, इसे ही क्या कहा जाता है? पीली नदी भी कहा जाता है। ठीक है, ये एशिया की दूसरी बड़ी नदी है। पहली बड़ी नदी कौन सी है? यांगसी रिवर है। ये कहाँ पर है? तो ये भी चाइना में ही बहती है। ठीक है, एशिया की सबसे बड़ी नदी यांगसी नदी, दूसरी है हांग हो नदी। ठीक है, ये यहाँ पर देख लीजिए आप, ये जा रही है हांग हो नदी। ठीक है, और ये कहाँ पर गिरती है? येलो सागर में ही गिरती है। क्या क्यों बोला जाता है इसे पीली नदी या हांगो नदी? इसलिए बोला जाता है इसमें पाई जाने वाली जो मुलायम मिट्टी होती है उसका कलर क्या होता है? पीले कलर का होता है, इसलिए इसे पीली नदी कहा जाता है। और जब ये यहाँ सागर में गिरती है, ठीक है, बोहाई सागर में गिरती है, तो यहाँ पर ये येलो सागर का निर्माण करती है। और इसी येलो सागर से क्या किया गया है? चाइना ने अपने जो जहाज था उससे क्या किया, जहाँ नौ उपग्रहों को लॉन्च किया। तो आपको पता होना चाहिए ये है क्या, चाइना की बॉर्डर लग रही है यहाँ से लेके यहाँ तक। ठीक है, ये है येलो सागर का एरिया और ये है नॉर्थ कोरिया और ये है साउथ कोरिया। ठीक है, तो तीनों कंट्रीज आप याद रखेंगे। लोकेशन याद रखा कीजिए, आपको आसानी होगी याद करने में। ठीक है, और ये बड़े मैप में अगर आप देखें तो ये वाला जो एरिया दिख रहा है आपको, ये है येलो सागर। चलिए, निम्न में से किस कंपनी ने भारत में वर्ष 2025 तक 5 मिलियन बच्चों को सशक्त बनाने के लिए सभी के लिए शिक्षा अभियान प्रारंभ किया है? सभी के लिए शिक्षा अभियान, तो राइट आंसर होगा बाईयूज के द्वारा। ठीक है, कौन कर रहा है? बाईयूज कर रही है। बाईयूज जो है एक लर्निंग प्लेटफॉर्म है। ठीक है, ये इसकी स्थापना 2011 में हुई थी। हेडक्वार्टर आपको मिलेगा बेंगलुरु में और ब्रांड एम्बेसडर कौन है? शाहरुख खान। और ये क्या करेंगे? 2025 तक भारत के 5 मिलियन बच्चे जो गरीब हैं, ठीक है, पिछड़े क्षेत्रों से आते हैं, उन बच्चों को पढ़ाई के माध्यम से सशक्त करेगी। ठीक है, कौन? बाईयूज। तो ये भी आप याद रखेंगे। पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन देख लेते हैं। देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का दर्जा दिया गया, कहाँ पर है ये? तो ये है आपका मध्य प्रदेश के इंदौर में। दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री म्यूजियम, देखिए पहला कहाँ पर है इन्फेंट्री म्यूजियम? तो पहला तो बनेगा, देश का पहला बोलेंगे तो इंदौर में है ना, और दुनिया का दूसरा है इन्फेंट्री म्यूजियम कहाँ बन रहा है? तो ये बन रहा है इंदौर में।
प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना को लागू करने वाला आ, करने वाला शीर्ष राज्य कौन सा रहा है? मध्य प्रदेश रहा है। रुक जाना नहीं अभियान, रोको टोको अभियान, जीवन शक्ति योजना, एक मार्क्स अनेक जिंदगी, ये सारे अभियान कोरोना वायरस की रोकथाम को कर, रोकने के लिए किसके द्वारा चलाए गए? मध्य प्रदेश सरकार द्वारा चलाए गए हैं। हमारा घर हमारा विद्यालय योजना बच्चों के लिए घर पर ही एजुकेशन की व्यवस्था हो सके, इसके लिए मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू किया है। जिला पुलिस के ने आपके आसपास योजना प्रारंभ की किसने? बैतूल जिले की पुलिस ने। क्यों? क्योंकि जो बैतूल जिला है यहाँ पर आसपास देखा गया कि आत्महत्या के केसेस बढ़ते जा रहे हैं, तो उन्हें रोकने के लिए बैतूल पुलिस के द्वारा ये काम, ये योजना प्रारंभ की गई। आपको मुझे बताना है कि विश्व आत्महत्या दिवस कब मनाया जाता है और उसकी थीम के साथ। ओके, आप लोग रोज पढ़ रहे हैं तो जितने आपको डे याद हैं उस डे को आज आप लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। किल कोरोना अभियान ये भी एक जुलाई से मध्य प्रदेश में ही प्रारंभ किया गया था। हाल ही में छत्तीसगढ़ के रायपुर से हैदराबाद के मध्य पहली उड़ान सेवा प्रारंभ हुई है। ठीक है, हवाई सेवा प्रारंभ हुई है पहली बार छत्तीसगढ़ से लेके हैदराबाद के मध्य। बिहार के दरभंगा में, देखिए दरभंगा हमने क्यों पढ़ा था न्यूज में? ये इसलिए पढ़ा था कि बिहार का दूसरा एम्स कहाँ स्थापित होगा? दरभंगा में। पहला कहाँ पर है? पटना में। तो दरभंगा से ही क्या हो गई है? हवाई यात्रा प्रारंभ हो गई है, उड़ान प्रारंभ हो गई है। कहाँ, किसने प्रारंभ की? स्पाइस जेट ने प्रारंभ कर दी और ऑनलाइन टिकट बुकिंग भी प्रारंभ हो चुकी है। कहाँ से? दरभंगा से। बाला साहब ठाकरे दुर्घटना बीमा योजना के अंतर्गत किस, कितने रुपए की पीड़ित को मदद की जाएगी? तीस हजार रुपए की। किसने प्रारंभ की? महाराष्ट्र सरकार ने। महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। और इन्हें अतिरिक्त प्रभाव किस राज्य के राज्यपाल का मिला है? गोवा का। और गोवा के राज्यपाल कौन थे? सत्यपाल मलिक। और ये कहाँ के बन गए? तो ये बन गए मेघालय के राज्यपाल। ओके, तो ये भी आप याद रखेंगे। एलिफेंटा की गुफाएं, एलोरा की गुफाएं, अजंता की गुफाएं सभी कहाँ मिलेंगी? महाराष्ट्र में मिलेंगी। महाराष्ट्र के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन बने हैं? दीपांकर दत्त बने हैं। दीपांकर दत्त बने हैं। मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी अभियान किसने प्रारंभ किया? महाराष्ट्र सरकार के द्वारा प्रारंभ किया गया कोविड नाइन्टीन के कम्युनिटी स्प्रेड को रोकने के लिए। ट्रैफिक सिग्नल पर पहली महिला की आकृति लगाने वाला शहर कौन सा बना है? महाराष्ट्र बना है। बिजली लाइनों और ट्रांसफार्मरों का निरीक्षण व निगरानी रखने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र बना है। देखिए मैं आपको बार बार बता रही हूँ, पहला पहला आता है तो अपने नोट्स में आप इन्हें क्या करते जाया कीजिए, ऐड करते जाया कीजिए, जिससे क्या होगा, आप डेली ऐड करोगे, डेली अपने नोट्स अच्छे से लिखोगे तो आप करंट कभी भूलोगे ही नहीं। ओके, मुफ्त बीमा सुविधा देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? महाराष्ट्र है। मर्सर के कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स में देश का सबसे महंगा शहर कौन सा है? तो ये है मुंबई। कौन सा है? मुंबई। विश्व में कोरोना वायरस के मरीजों के स्वस्थ होने के मामले में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? पहले स्थान पर आ गया। दूसरे स्थान पर कौन सा है देश है?
यूएसए है। 80 प्रतिशत हुए हमारे मरीजों का रेट जो क्या हो रहे हैं, कोरोना वायरस से अच्छे हो रहे हैं। अ प्रॉमिस्ड लैंड नामक पुस्तक किसकी ने किसके द्वारा लिखी गई है? बराक ओबामा के द्वारा नवंबर में लॉन्च की जाए। How onion gets its layer नामक पुस्तक किसकी है? सुधा मूर्ति की है, जो इन्फोसिस फाउंडेशन की फाउंडेशन की क्या है, चेयरमैन है, और जो नारायण मूर्ति हैं इन्फोसिस के अध्यक्ष, उनकी वाइफ भी हैं ये। यूरो मनी एक्सीलेंस 2020 के द्वारा life time achievement award HDFC bank के सीईओ आदित्य पुरी को दिया गया है। किसको दिया गया है? आदित्य पुरी को दिया गया है। भारत इकोसॉस, ठीक है, यूनाइटेड नेशन सामाजिक आर्थिक परिषद, ठीक है, इसका सदस्य बना है। किसको पीछे छोड़कर? अफगानिस्तान और चीन को हराकर भारत जीता है। इसकी सदस्यता कितने वर्षों के लिए? चार वर्षों के लिए। इसकी स्थापना कब हुई थी इकोसॉस की? तो इसकी स्थापना हुई थी 1945 में। हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा सामाजिक आर्थिक परिषद का? तो ये मिलेगा आपको न्यूयॉर्क में। कहाँ पर? न्यूयॉर्क में। उदित सिंघल को यूएनओ के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के लिए 2020 क्लास ऑफ 17 यंग लीडर के रूप में चुना गया है। और इनका जो अभियान है वो क्या है? Glass to sand, glass to sand मतलब क्या करना, जो कांच की बोतल रहती है जिन्हें हम फेंक देते हैं ना, सॉस वगैरह की बोतल होती है और जो ड्रिंक वगैरह करते हैं उसकी जो बोतल होती है वो जब ऐसे फेंक दी जाती हैं तो उसके जो छोटे-छोटे कण होते हैं उनसे दिल्ली में जो चुनौती है उससे निपटने के लिए उदित सिंघल ने अभियान चलाया था। कौन सा? ग्लास टू सैंड। मतलब ये जो कांच होता है इससे क्या बनाते हैं, रेत बनाते हैं और उसे औद्योगिक जो बिल्डिंग्स बन रही हैं उसमें उसे देते हैं, जिससे क्या हो सके, कांच का निपटान उचित तरीके से हो सके और उसको रिसाइकल करके रीयूज किया जा सके। नरेंद्र सिंह तोमर को खाद्य एवं प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया। किसके इस्तीफे के बाद? हरसिमरत कौर के इस्तीफे के बाद। ओके, अमेजन इंडिया ने अपना दूसरा ऑल वीमेन डिलीवरी स्टेशन कहाँ खोला है? गुजरात के कड़ी क्षेत्र में खोला है। पहला कहाँ है? तमिलनाडु में है। तो यहाँ पर फिर से पहला आ गया कि पहला ऑल वीमेन डिलीवरी स्टेशन कहाँ खुला है? तमिलनाडु राज्य में खुला है। और गुजरात का पहला गुजरात के कड़ी में खुला है। ऑस्ट्रेलिया यूनिवर्सिटी मोनाश के डॉक्टरों के द्वारा विश्व की पहली बायो बायोनिक आई डेवलप की गई है, जो दृष्टिहीनों के लिए एक क्रांतिकारी कदम साबित होगा। ओके, एनएसओ की रिपोर्ट के अनुसार 59.7% स्कूली छात्र क्या जाते हैं? पैदल जाते हैं। टोयोटा किर्लोस्कर ने एसयूवी अर्बन क्रूजर का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? आयुष्मान खुराना को। आयुष्मान खुराना आ, इसके तो ब्रांड एम्बेसडर बने ही हैं, ठीक है।
और किस किस के हैं? बजाज आलियांस के भी हैं और यूनिसेफ के सेव चाइल्ड राइट्स के एडवोकेट सेलिब्रिटी भी बने हैं। आई लीड 2.0 सिस्टम ग्राहक सेवाओं के विस्तार के लिए केनरा बैंक के द्वारा प्रारंभ किया गया। केनरा बैंक की स्थापना 1906, मुख्यालय आपको मिलेगा बेंगलुरु में। एमडी और सीईओ कौन है? लिंक, लिंगम वेंकट प्रभाकर, लिंगम वेंकट प्रभाकर। अमेरिका ने टिकटॉक और वीचैट पर क्या कर दिया? प्रतिबंध लगा दिया है, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। First blood bank for dogs ये कहाँ पर बना है? लुधियाना में बना है। एनिमल वॉर मेमोरियल कहाँ बना है? देश का पहला एनिमल, जो डॉग्स होते हैं सेना में, पुलिस में क्या होते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो इनको सम्मान देने के लिए, इनके कार्यों के याद करने के लिए एनिमल वॉर मेमोरियल पहला स्थापित किया गया कहाँ पर? मेरठ में, उत्तर प्रदेश में। देश का पहला डॉग पार्क कहाँ स्थापित किया गया? हैदराबाद में। देश का पहला डॉग पार्क हैदराबाद में स्थापित किया गया। इमर्जिंग एंटरप्रेन्योर बिजनेस स्कीम किसने प्रारंभ की? बंधन बैंक द्वारा प्रारंभ की गई है। ब्रिक्स राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की दसवीं बैठक में भारत की ओर से किसने भाग लिया? तो ये लिया अजीत डोभाल ने। किसने? अजीत डोभाल ने। नियो हव जेट जॉर्डन ग्लेशियर, ये ग्लेशियर का नाम है और ये चर्चा में क्यों है? क्योंकि ये लगातार पिघल रहा है। कहाँ पर स्थित है? ग्रीनलैंड में स्थित है और ये लगातार पिघलने की वजह से चर्चा में है। ओके, तो ये था हमारा पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन। कल का जो क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, आज़ादी फ्रीडम फिक्शन जो बुक थी उसकी लेखक कौन है? तो अरुंधति रॉय थी और उसका राइट आंसर किसने दिया था? शिवानी पवार के द्वारा दिया गया था। और आज का हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में फीफा की नवीनतम रैंकिंग में भारत का स्थान कौन सा रहा है? ये रहे ऑप्शन। आप लोग जितने लोग देखते हैं वीडियो उतने लोग कमेंट ज़रूर किया कीजिए, जिससे आपका जो जीके होता है वो कंठस्थ, जर्नल अवेयरनेस जो होती है, करंट अफेयर्स होता है, वो अच्छा होगा। ओके, लिखने से आपको ज़्यादा याद रहेगा। Thanks for watching, have a great day and take care.